नाश्ते में कुछ Healthy और नया ट्राई करना चाहते हैं तो एक बार ये Recipe ज़रूर बनाइए, जो देखने में तो बढ़िया है ही है, लेकिन खाने में इससे कहीं ज़्यादा Testy है और बनाना तो बिल्कुल आसान है। सिर्फ सिर्फ 10 मिनट में बन के तैयार होगा ये Healthy सा नाश्ता। Hello friends, welcome back to my channel cooking with Rekha. चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं। चैनल पर जो पहली बार आ रहे हैं सो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो सबसे पहले हमें ले लेना है एक बड़ा मिक्सिंग बाउल, बड़ा बर्तन हो, उसमें हम डाल देंगे एक कटोरी के करीब सूजी और एक छोटी कटोरी के करीब हमें डाल देना है इसमें दही और सेम कटोरी से हमें डाल देना है इसमें पानी। जिस कटोरी से हमने सूजी लिया था उसी कटोरी से हमें इसमें पानी डाल देना है। बस ये सारी चीज़ों को हमें चम्मच से अच्छी तरीके से मिला लेना है। बस इसी मेज़रमेंट से आप जितना कम ज़्यादा बनाना चाहें उस हिसाब से बना सकते हैं। अभी ये मिक्स हो चुका है और इसमें लगाएंगे ढक्कन और ढक्कन लगा के इसको करीब पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है। और अब दूसरा बाउल लेना है और उसमें डाल देंगे एक छोटा बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च और एक मीडियम साइज की बारीक कटी हुई प्याज और एक छोटा गाजर जिसे हमने कद्दूकस कर लिया है उसको डाल देना है। और अब लेना है एक से दो हरी मिर्च, उसे भी बारीक काट के डाल देना है। और ये ले लिया है मैंने पत्ता गोभी, थोड़ा सा पत्ता गोभी उसे भी लंबे लंबे पीस में काट के डाल देना है और थोड़ा सा हरी धनिया। और ये आधा चम्मच के करीब काली मिर्च को मैंने कूट के डाल दिया है, आप चाहें तो इसकी जगह पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। और अब डाला मैंने आधा चम्मच के करीब ही चाट मसाला और अब डाल देंगे इसमें थोड़ा सा ऑरिगेनो और आधा ही चम्मच इसमें डाल देना है भुना जीरा का पाउडर। और अब डाल देना है इसमें ग्रेट किया हुआ चीज़। चीज़ मैंने आधा कप के करीब लिया हुआ है। चीज़ ज़रूर डालिएगा, बच्चों को बहुत पसंद आता है और ये Recipe में डालने के बाद में ना चार चांद लग जाएंगे। ये मैंने डाल दिया इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इन सारी चीज़ों को चम्मच से अच्छी तरीके से मिला लेना है। हाँ, ध्यान रहे मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा ध्यान से मिर्ची डालें, क्योंकि ये नाश्ता बच्चों के टिफ़िन के लिए एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन रहेगा। तो अभी ये अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है, इसको रखेंगे साइड में। और अब देख लेते हैं सूजी किस तरीके से फूली हुई है। पाँच मिनट के करीब हो चुका है और देखिए सूजी अच्छी तरीके से फूल चुकी है। तो ध्यान रहे पानी इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है और दही की मात्रा भी उतनी ही रखनी जितना मैंने बताया हुआ है। तो चलिए इसे डाल देते हैं मिक्सी जार में, क्योंकि हमें इसे भी पीसना है। सुबह उठने के बाद में सोचते हैं ना कि आज नाश्ते में क्या बनाएं। खासतौर पे जो स्कूल जा रहे हैं बच्चे, उनके लिए ज़रूर सोचना पड़ता है कि टिफ़िन में क्या दें। तो अभी इसमें डाल देना है दो चम्मच के करीब पानी। पानी ज़्यादा नहीं डालना है और ढक्कन लगा के इसे अच्छी तरीके से पीस लेंगे। एकदम जैसे हम डोसा वाला बैटर बनाते हैं ना, उसी तरीके से पीसना है हमें। देखिए इस तरीके से, और इसे निकाल लेंगे दूसरे बाउल में। बैटर हमें इसी तरीके का चाहिए, ना ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। और अब डाल देंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और कुछ भी इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ नमक डालेंगे, कोई इनो नहीं, कोई सोडा नहीं, कुछ भी नहीं डालना है। देखिए इस तरीके का बैटर हमें चाहिए। मैं आपको दिखाती हूँ चम्मच से। देखिए इस तरीके से आप इसको टेस्ट भी कर सकते हैं। देखिए ऐसे हो जाना चाहिए चम्मच के ऊपर, इस तरीके से हमें बैटर बनाना है। चलिए बैटर को रखते हैं साइड में। अब एक ले लिया है मैंने नॉन स्टिक तवा, उसे चढ़ा देंगे गैस पे। गैस की फ्लेम को एकदम मीडियम लो पे रखना है और इसमें एक छोटा चम्मच करीब ऑयल डाल दें और तवे पे अच्छी तरीके से फैला देना है। और अब करछुल से अच्छी तरीके से बैटर को चला के डाल देंगे हम इसको तवे के ऊपर। उस हिसाब से डालें जितना आपका तवा बड़ा छोटा है उस हिसाब से आप इसको डाल सकते हैं बैटर को। दो कलछुल के करीब मैंने इसमें डाल दिया है। कलछुल को बिल्कुल तवे पे नहीं लगाना है, इस तरीके से इसको फैलाना है तवे को घुमा घुमा के। और गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो और मीडियम पे ही रखना है, हाई बिल्कुल नहीं करना है। इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, नहीं तो आपका ये शीट ख़राब हो जाएगा। इसे बहुत ज़्यादा देर तक नहीं सेकना है और दूसरी साइड तो बिल्कुल नहीं सेकना है। देखिए कितना आसानी से कितना बढ़िया से निकलते जा रहा है ना। तो अभी हमें इसको पलटना बिल्कुल नहीं है। एक से डेढ़ मिनट हुआ है ये, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा है इसको बनने में। और अब इसे सावधानी से इस तरीके से उतार लेना है, न पलटना है ना ही कोई ऑयल लगाने की ज़रूरत है और ज़्यादा कुछ। देखिए कितनी आसानी से निकल गया है और कितना बढ़िया शीट बन के तैयार हो चुका है। हाँ, ध्यान रहे जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप पतला बनाएंगे इसको ना, उतना ही बढ़िया आपकी Recipe बन के तैयार होगी। तो चलिए मैं दूसरा भी बना के आपको दिखाती हूँ। तवा बड़ा है तो इसलिए मैं दो चम्मच डाल रही हूँ इसमें। आपका तवा छोटा बड़ा जिस हिसाब से हो उस हिसाब से आप ले सकते हैं। तो देखिए इसको घुमा घुमा के इसी तरीके से हमें बनाना है, बिल्कुल करछुल चम्मच कुछ नहीं लगाना है, नहीं तो ये ख़राब हो जाएगा। तो देखिए दूसरा भी बनके तैयार हो चुका है, इसे भी उतार लेना है। और इस तरीके से मैंने पाँच से छः बना लिया है। एक कटोरी सूजी में पाँच से छः शीट बनके तैयार हो चुकी है। देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ कितना पतला और कितना बढ़िया बना हुआ है। इस हिसाब से सारे शीट को तैयार कर लेना है। देखिए ये ठंडा होने के बाद में इस तरीके से है, ये बिल्कुल भी नहीं चिपकता है, एक दूसरे के ऊपर इस तरीके से आप रख सकते हैं। तो चलिए मैं आपको शीट पूरा इसके ऊपर रख के दिखाती हूँ। देखिए इतना सारा शीट मैंने बना लिया हुआ है और अभी देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितना पतला और कितना मोटा बना है। कोई कोई एकदम पतला बन गया है, कोई थोड़ा सा अगर हल्का मोटा भी बना है तो कोई बात नहीं, चलेगा। देखिए बनाना इसी तरीके से, देखिए इस तरीके का शीट हमें चाहिए। और अब लेना है जो हमने सब्जियां मिक्स करके रखी हुई थी ना, वो सारी सब्जियों को हम फिर से थोड़ा सा मिला लेंगे और अब इसमें भरेंगे हमें सब्ज़ी को। दो चम्मच करीब मैंने डाल दिया है इसमें सब्ज़ी। बच्चे ज़्यादातर सब्जियां खाने में आनाकानी करते हैं, तो इसमें और भी सब्जियां आप ऐड कर सकते हैं बच्चों को खिलाने के लिए, क्योंकि बहुत ही Healthy और बहुत ही Testy नाश्ता बनके तैयार हो रहा है। शीट भी हमने बनाया है, सूजी से बनाया है, इसलिए सूजी तो Healthy होती ही है। तभी इस तरीके से इसको मोड़ देना है। देखिए इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे ताकि ये देखने में एकदम पॉकेट जैसा बन जाए। कुछ हद तक तो ये Recipe मोमो से मैच करती है। देखिए इस तरीके से पॉकेट बनके तैयार हो चुका है और इसे रखेंगे एक दूसरे प्लेट में। देखिए मैं इस तरीके से दिखा दे रही हूँ आपको कितना बढ़िया अच्छी तरीके से पॉकेट बनके तैयार हो चुका है। और अभी दूसरा भी मैं आपको अच्छी तरीके से बना के दिखाती हूँ। दो चम्मच के करीब मैं इसमें डाल रही हूँ। शीट बड़ी हो तो दो चम्मच डालिए, अगर छोटी शीट है तो आप एक ही चम्मच डालिए। देखिए पहले इस तरीके से एक फोल्ड करेंगे, दूसरा फोल्ड इस तरीके से करेंगे, इसके ऊपर ऐसे चिपका देना है। देखिए अच्छी तरीके से इसको थोड़ा सा ऐसे प्रेस करेंगे और तीसरा फोल्ड ऐसे और चौथा इस तरीके से, तो बन के तैयार होगा ना एक पॉकेट।
तो देखने देखने में बढ़िया लग रहा है और फीलिंग भी अच्छी तरीके से अंदर सेफ़ है। चीज़ें वही होती हैं लगभग, लेकिन बनाने का थोड़ा सा तरीका डिफरेंट टाइप का हो जाए ना तो बच्चे बड़े सबको पसंद आता है और देखने में भी थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगता है और ख़ुद को भी थोड़ा सा लगता है ना आज मैंने कुछ नया ट्राई किया हुआ है। तो देखिए सारे पॉकेट्स बन के तैयार हो चुके हैं और चलिए इसे अभी थोड़ा सा सेक लेते हैं। मैंने लिया है ग्रिल मशीन, उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल देना है और इसके ऊपर ये पॉकेट्स रख देना है। आप इसकी जगह तवे पर भी इसे सेक सकते हैं, ज़रूरी नहीं आप ग्रिल मशीन पे ही सेकें, ये ऑप्शनल है। जिस तरीके से आप इसको सेकना चाहें उस तरीके से सेक सकते हैं। ऑयल की जगह आप बटर या घी लगा सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो, और इसको अच्छी तरीके से हमें सेक लेना है। देखिए इस तरीके से हम थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन ऊपर दिखना चाहिए ना, देखने में भी अच्छा लग रहा है और खाने में भी टेस्ट अच्छा लगेगा ये। तभी सीख चुका है और इसको हम चलते हैं प्लेटिंग करेंगे। देखिए अब आप इसे सॉस के साथ सर्व करें या फिर केचप, चटनी, चिपोटले सॉस, किसी भी चीज़ के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इसे शेजवान चटनी के साथ भी खा सकते हैं। है ना कितना इजी और Healthy भी है और बनाने का तरीका भी बिल्कुल डिफरेंट टाइप का है। न ज़्यादा हमें इसमें मेहनत की ज़रूरत पड़ी है, ना ही ज़्यादा हमें इसमें टाइम लगा है। तो देखिए बन के तैयार है हमारा वेजिटेबल पॉकेट। इसे आप सुबह के नाश्ते में बनाएं, शाम के नाश्ते में बनाएं, या फिर बच्चों के टिफ़िन के लिए बनाएं, या फिर गेस्ट आते हैं उनके लिए बना सकते हैं। छोटा मोटा गेट टुगेदर है, किटी है, किसी भी टाइम आप ये Recipe एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। खाने वाले ज़रूर पूछेंगे कि आपने कहाँ से ऑर्डर किया है और कहाँ से मंगाया इसे। जब आप बताओगे आपने घर में बनाया है ना, तो, तो पूछेंगे ज़रूर किस चीज़ से बना है और कैसे बनाया है। तो कैसा लगा फ्रेंड्स ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि और भी लोगों को ये Healthy और डिफरेंट टाइप का नाश्ता बनाने का कुछ आइडिया मिल सके। तो फिर मिलते हैं मेरे आने वाली कोई नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए ये नाश्ता बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। Bye bye.